गर्मियों के मौसम में अगर आप ये अपना लेते हैं ना दोस्तों, तो अपने आप को फिट रख पाएंगे। दूसरा, जैसे आपका काम कर कर के दिमाग थक जाता है, सर में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, या फिर आपको हमेशा चक्कर, थकान और कमजोरी महसूस होती है, तो आप इस नुस्खे को एक बार आजमा कर देख लेना। मेरे कहने से ये सारी समस्याएं आपकी जड़ से ख़त्म हो जाएंगी। कुछ ही समय में आप अपने आप को एकदम फिट महसूस करेंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, जो कच्चा नारियल होता है ना, आप ये ले सकते हो, और आपके पास अगर सूखा हुआ गोला रखा है ना घर में, तो इसका इस्तेमाल भी आप कच्चे नारियल के जैसे ही इसके फ़ायदे भी आप ले सकते हो। जो कोकोनट होता है ना दोस्तों, चाहे आप सूखा कोकोनट खाएं या आप जो कच्चा नारियल होता है ना वो खाएं, बेहद ही फ़ायदेमंद होता है आपकी स्किन के लिए, बॉडी के लिए, सिर के लिए। आपके बॉडी की थकान दूर करता है, सिर दर्द कम करता है और इतने अधिक इसके फ़ायदे होते हैं ना कि आपने कभी सोचा नहीं होगा। आप मेरे कहने से इसे महीना भर आजमा कर देखना, गर्मियों में आप हर बीमारी से बचे रहेंगे। ना आपको कितना भी काम करने के बाद में थकान महसूस होगी, ना ही दिमागी थकान और ना ही आपको शारीरिक थकान। इसके सेवन से दिमाग तेज होता है। जो पढ़ने वाले बच्चे होते हैं ना, उनको तो आप डेली खिलाएंगे ना तो उनके लिए बेहतरीन होता है। आँखों के लिए, बालों के लिए, स्किन के लिए, हर तरह से ये आपको फ़ायदा देता है। और जो ये आप नारियल देख रहे हैं ना, इसका इस्तेमाल आपको एक बार में ही नहीं कर लेना है। इतना नारियल आपका कम से कम सात आठ दिन चल जाएगा। आपको ढेर सारा भी नहीं लेना है कि आपको एक दिन में एक जो है गोला या नारियल ख़त्म कर देना है, नहीं, बिल्कुल लिमिट में। तो आगे मैं ये चीज़ें आपको बताने वाली हूँ, कितनी क्वांटिटी एक दिन में आप इसकी ले सकते हो, किस तरीके से ले, कब लें और कैसे ले, बच्चों को कितना दे, बड़ों को कितना दे, सारी चीज़ें आगे बताऊंगी आपको। तो यहाँ पे हमारे पास जो ये नारियल है ना कच्चा वाला, ये छोटे से साइज़ का है, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है। वज़न करेंगे तो ये सौ ग्राम भी नहीं है, बिल्कुल छोटा सा नारियल है ये, कच्चा है बिल्कुल, तो इसलिए ये ऐसे टूट जाता है। आप चाकू से भी कट कर सकते हो, आसानी से कट हो जाता है ये। और इसी के साथ में आप देख रहे होंगे यहाँ पे हमारे पास सूखा गोला भी रखा है, तो इस तरह का गोला भी आप ले सकते हो। इसके भी आप छोटे-छोटे टुकड़े बना ले। ना तो आपको इसमें पकाने की ज़रूरत है, ना ही आपको पीसने की ज़रूरत है, ना ही ग्रेट करने की ज़रूरत है। सिंपल तरीका है, बस आप इसे आजमा कर देखना। जब आपको फ़ायदे इसके महसूस होंगे ना, तो आप कभी इस नुस्खे को छोड़ेंगे ही नहीं। जब भी आपको लगेगा आप ज़रूर इसका इस्तेमाल करेंगे। इस नारियल की खास बात ये भी होती है दोस्तों, जिनको जोड़ों के दर्द होते हैं या गठिया की शिकायत होती है ना, उनके लिए भी ये रामबाण होता है, उनको ज़रूर खाना चाहिए, उनके लिए बेहद ही लाभदायक होता है ये। तो यहाँ पे हमने ये टुकड़ा लिया है, आप देख रहे हैं। आपको ये टुकड़ा दो दिन दो दिन इस्तेमाल करना है। इसको चाकू से कट कर लेंगे छोटा हम। और ये जो बड़ा वाला स्लाइस लिया है ना, इसमें से भी आप छोटे छोटे स्लाइस कट कर लें। अब ये सूखा गोला जो होता है ना, ये खाने में थोड़ा सा हार्ड होता है, तो उसका तरीका भी आगे आपको बताऊंगी मैं किस तरीके से आप इसे सॉफ्ट करके खा सकते हो। अब आप सोचेंगे सूखा गोला गर्म होता है तासीर का, तो बिल्कुल गर्म होता है, लेकिन जो तरीका आपको बताऊंगी ना वो आपको गर्म नहीं करेगा। आप सूखा गोला खाएं या फिर आप कच्चा नारियल खाएं, दोनों ही आप खा सकते हो बताए गए तरीके से। जिनको गठिया वगैरह की जोड़ों के दर्द की शिकायत है वो यहाँ पे सूखे गोले का इस्तेमाल करेंगे, ये ज़्यादा फ़ायदा देगा उनको। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इस तरह के छोटे छोटे से स्लाइस करके आप और किसी भी डब्बे में भरकर रख लें, जिससे कि आपको रोज़ाना इसका इस्तेमाल करने में आसानी हो जाए। अब आपको क्या करना है, पानी ले लेना है दोस्तों। पानी लें आप, साफ पानी लेना है जो पीने के लिए इस्तेमाल करते हैं। अगर आप कच्चा नारियल खा रहे हैं तो कोई बात ही नहीं है, आपको कुछ भी लेने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आप सूखा नारियल, ये सूखा गोला जो ले रहे हैं ना, तो इसको आप शाम को पानी में भिगो कर छोड़ दें, और शाम को आप खा रहे हैं इसे तो सुबह पानी में भिगो कर छोड़ दें। इसकी खास बात ये है, आपको ये सुबह शाम का कुछ नहीं है, जब आपको टाइम लग जाए ना दिन में किसी भी टाइम, आप इसे बिल्कुल चबा चबा कर, अच्छे से चबा चबा कर खा लें, आपके शरीर की सारी कमजोरी दूर हो जाएंगी। सिर्फ आप महीने भर आजमा कर देख लेना। अभी गर्मियों का मौसम है तो आप इसे पकाकर या लड्डू बनाकर इस तरीके से ना खाएं, उन सब से बचें जिससे कि पेट में गर्मी वगैरह भी ना हो। इस तरीके से खाएंगे ना तो ना तो पेट में तकलीफ होगी ना और कुछ। लेकिन जिनको खोबरा या नारियल सूट नहीं होता है ना, वो ना खाएं प्लीज़, उनको फालतू में और कुछ नुकसान हो सकता है। लेकिन बाकी सभी इसे खा सकते हैं, क्योंकि किसी किसी को क्या है इन चीज़ों से तकलीफ होती है तो उनको पता ही रहता है, तो वो इनको ना आजमाएं। बाकी बच्चों को आप दे सकते हो, बड़े खा सकते हैं, बुजुर्ग खा सकते हैं, सभी इसको ले सकते हैं। इसी तरीके से आप इसे महीना भर कम से कम आजमा कर देख लेना। और कच्चा नारियल खा रहे हैं तो पानी में भिगोने की ज़रूरत नहीं, कुछ नहीं, आप इसको निकाल कर और फ्रिज में रख दें। फ्रिज में रखने से ये आपका सात आठ दिन आराम से चल जाएगा, ख़राब नहीं होगा। और एक और बता देती हूँ यहाँ पे आपको, अगर आपको ऐसे कच्चा नारियल अच्छा नहीं लगता है ना, तो आप इसमें पुदीना या हरा धनिया डालकर हरी मिर्ची के साथ में चटनी बना लें। और रोज़ाना आप दो तीन चम्मच चटनी जो है ना रोटियों के साथ में भी खा सकते हो। जैसे सब्जी रोटी खाएंगे आप उसी के साथ में आप चटनी वगैरह ले लें। चटनी खाने में भी टेस्टी लगती है। चटनी बनाकर अगर आप रख रहे हैं ना तो कच्चे नारियल की चटनी बनाकर रख ले, पाँच छः दिन तक आप आराम से इसे खा सकते हो फ्रिज में रखने के बाद में।
और गर्मियों के मौसम में आप ठंडा वगैरह पीते हैं ना, उसकी जगह पे आप डेली एक नारियल का पानी अगर पी सकते हैं तो ज़रूर पिए, बेहद फ़ायदेमंद होता है आपके लिए। और रोज़ाना नहीं पी सकते ना तो सप्ताह में आप दो तीन बार तो ज़रूर पी लें दोस्तों। तो ये जो तरीके मैंने आपको बताए हैं ना, ये आपको गर्मियों में पूरी तरह से फिट रखेंगे। अब यहाँ पे आगे और बता देती हूँ, जो हमने नारियल पानी में भिगो कर रखा है ना, इसका पानी आपको फेंक देना है, क्योंकि जो भी नारियल की गर्मी होगी ना, सूखा जो गोला हमने लिया है इसकी, वो पूरी पानी में निकल जाएगी। तो पानी का इस्तेमाल आपको नहीं करना है, पानी आपको फेंक देना है और जो ये गोला है ये भीग कर सॉफ्ट हो जाएगा। दूसरे दिन आप इसे आराम से निकाल कर खा सकते हो, भरपूर फायदे देगा आपको। तो इस तरीके से आप सूखा गोला भी खा सकते हो। ये थे हमारे आज के कुछ बेहद ही यूजफुल से नुस्खे। अगर आपको पसंद आए हो ना तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, लाइक करना, कमेंट करना। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।